हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो मैं चैनल आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही है यह मैंने दो पादू दिया है इनको मैंने द्वाइन कर लिया अब मैं इनको दबागे इसमें मैं डालू हुई कि आज हम बनाएंगे मिलिंग स्नैक पोटाटो के थोड़ा सा यह मैं चावन काटा डालूंगी थोड़ी सी हे मिर्च डालूंगी यह मैंने थोड़ा सा नमक टाल दिया अब मैं इसमें थोड़ा सा डालूंगी चार मसाला हुआ इसको हम बनाश करेंगे अच्छा से मैं आए अच्छा से मिक्स कर लिए और इसके चोटे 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 तर दो पेड़़ा खेंगे अच्छा पतले पतले ऐसके लंबे लंबे बनाएंगे इसके शेप में कि यह देखे अब हम ने यह सारे बना लिए अब इसको हम दो मिनट के लिए फ्रीज में रखेंगे अब देखें फेंड सम पैन में तेल डालेंगे यह देखें प्रैंट्स तेल हमारा गरम हो चुका अब हम इसमें यह डाल देंगे यह जट से बनने वाले स्नैक है इससे आप जट से बनाएं और पट से खाएंगे इनको हम असानी से पलट सकते हैं यह देखें ऐसे इन्हें आप किसी भी शेफ में बना सकते हैं यह देखें आप बिल्कुल क्रिस्पी बन चुके हैं अब हम इन सभी को बार निकाल लेंगे यह देखें यह फटा फट बन जाते हैं दो मिनट में कोई भी गैस्ट आया आप इसे फटा फट बना सकते हैं खाली अलू उबलेवे होने चाहिए अब है यह देखें कैसे फटा फट के बन गया हमारे यह देखें यह भी मारे बनके बिल्कुल लड़ी हैं इसका आइल हमने निकाल लिया अच्छे से और अब इसको प्लेट में डाल लेंगे यह देखें इसके उपर हम डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला और यह चीज हम थोड़ी सी स्प्रिंकल करेंगे इसके उपर करेंगे इसके उपर इससे इसका टेस्ट दूबना हो जाएगा इसके उपर हम डालेंगे थोड़ी सी आरिगानो इसके उपर हमने डाल दी थोड़ी सी आरिगानो और इसको खाएंगे आप पटा पटा चट्की के साथ जारमबर और अगर पैंट्स आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रहे हैं तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्ता जू झालेंगे